आज हम बनाने जा रहे हैं संडे स्पेशल ब्रेकफास्ट। सूजी की पूड़ी है और इसमें जो है हमने आलू मिला दिया जिससे ये और भी टेस्टी हो गई है। और इसे आप जो है बिना सब्जी के दही के साथ, चाय के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है और इंग्रेडिएंट्स भी आसानी से घर में मिल जाते हैं। तो चलो हम रेसिपी की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ हमने एक बॉल ले लिया है, इसमें हम ऐड करेंगे सूजी, जिसे हम रवा भी बोलते हैं, और आधा कप ली है। रवा जो है आप मोटी बारीक जैसी भी हो ले सकते हैं। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे गर्म पानी। एक कप गर्म पानी लेना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अभी हम जो है इसे कवर कर देंगे, जिससे कि हमारी जो रवा है, सूजी है, फूल जाएगी। और इसे कम से कम 10 मिनट के लिए हमने कवर कर देना है। और हमारे यहाँ पे जो है 10 मिनट हो चुके हैं और अभी हम इसे जो है निकाल लेंगे। अभी हम इसे जो है चेक कर लेते हैं एक बार। देखो किस तरह से जो है पानी एब्जॉर्ब कर लिया सारा का सारा और हमारी जो रवा है फूल गई है अच्छे से। अभी हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे मसाले। मैं ले रही हूँ यहाँ पे चिली फ्लेक्स, हाफ टी स्पून लिया है और अगर आपके पास नहीं है तो आप जो है इसे स्किप कर सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कैरम सीड्स, जिसे अजवाइन कहते हैं, हाफ टी स्पून लेना है। इसे इस तरह से हाथ में डालकर मसल लेना है और इससे हमारी जो पूड़ी का टेस्ट है ना बहुत ही बढ़िया आता है। और इसे हमें डाल देना है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे फ्रेश हरा धनिया, वन टेबल स्पून हम इसमें डाल देंगे। अभी हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे क्यूमिन पाउडर, जीरा पाउडर लिया है हाफ टी स्पून। और अगर आप चाहें तो इसे भी स्किप कर सकते हैं। आप यहाँ पे जो मसाले आपको पसंद हो पूड़ी के लिए आप उसमें डाल सकते हैं। और मैंने यहाँ पे नमक लिया है वन टीस्पून, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं नमक को। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे टर्मरिक पाउडर, इससे हमारी जो पूड़ी है उसे बहुत ही सुंदर कलर आएगा, थोड़ी सी ऐड करनी है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे red chilli powder half teaspoon. अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप जो है इसे रेड चिली पाउडर थोड़ा और ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हमने इसमें ऐड किए हैं आलू। यहाँ पे मैंने दो आलू लिए हैं, लेकिन हमने यहाँ पे ध्यान रखना है आलू को जो है कद्दूकस करके डालना है, जिससे कि हमारी जो पूड़ी है ना फटेगी नहीं। अगर हमें मैश करके डालेंगे तो मोटा मोटा सा आलू जो है बीच में रह जाएगा, जिससे हमारी जो पूड़ी है टूट जाती है। इसलिए हमने यहाँ पे ध्यान रखना है जब भी आलू की पूड़ी बनानी है तो आलू को जो है कद्दूकस करके डालना है, इससे हमारी जो पूड़ी है फटती नहीं है। और अभी हमने क्या करना है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी हम देखेंगे कि हमारा जो इसमें है मॉइस्चर है, देखो पूरा का पूरा सूजी और आलू मिक्स किया अभी तक हमने। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे व्हीट फ्लोर, गेहूं का आटा है, और ये हमने थोड़ा थोड़ा करके डालना है। हमने इसमें जो है थोड़ा थोड़ा करके आटा मिक्स करना है और इसे जो है डो की फॉर्म में रेडी कर लेना है। इसीलिए हमने आटे को जो है थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है ताकि हमारे जो मिक्सचर में मॉइस्चर ख़त्म हो जाए और ये जो है एक डो की तरह रेडी हो जाए। और हम जो है इसमें थोड़ा थोड़ा करके आटा डालते रहेंगे और हमने इसमें जो है पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि हमारे जो मिक्सचर में ही ऑलरेडी जो है मॉइस्चर है, इसीलिए बस हम जो है इसे थोड़ा थोड़ा करके आटा डालते हुए गूँथ लेंगे।
और हमारे यहाँ पे जो है देखो डो की फॉर्म में रेडी हो गया है और अभी हम इसमें ऐड करेंगे देसी घी। अगर आप देसी घी नहीं खाते हैं तो आप इसकी जगह जो है रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। और हमने जो है इस तरह से इसके ऊपर जो है घी को लगा देना है और इसे जो है एक बार फिर से मसल लेना है। और अभी हमारा जो यहाँ पे डो है रेडी हो गया है। अभी हम जो है इसे दूसरे बॉल में शिफ्ट कर देंगे और अभी हम यहाँ पे जो है इसकी लोइयाँ रेडी कर लेंगे। हमने यहाँ पे जो है जितनी पूड़ी रखना चाहते हैं उसी अकॉर्डिंग जो है इसकी लोई बना सकते हैं। अगर आप जो है थोड़ी बड़ी पूड़ी पसंद करते हैं तो थोड़ा सा बड़ा ले लीजिए और अगर छोटी पूड़ी खाते हैं तो आप छोटा छोटा बॉल्स बना लीजिए इसकी। इस तरह से हमने बॉल्स रेडी कर लेनी है। अभी हम जो है पूड़ी को यहाँ पे बेल लेंगे और हमने पूड़ी को बेल लेना है। और फ्रेंड्स, अगर आपने यह जो पूड़ी है अभी तक नहीं ट्राई की है ना तो ज़रूर ट्राई करना। बहुत ही खस्ता और बहुत ही टेस्टी बनती है और आपके बच्चे को भी बहुत पसंद आएगी। मेरे बेटे को बहुत ही पसंद आई। वो वैसे जो है पूड़ी कम ही खाता है, लेकिन जब मैंने आलू और सूजी की पूड़ी बनाई तो वो चार पूड़ी खा गया। बहुत ही टेस्टी बनी। इसे आप घर पर गेस्ट आ रहे हैं तब भी बना सकते हैं। और और इसे आप जो है आलू की सब्ज़ी के साथ, चाय के साथ, दही के साथ कैसे भी जो है सर्व कर सकते हैं। और हमने यहाँ पे जो है इस तरह से सभी पूड़ी को बेल लिया है, देखो। हमारे इतने डो में जो है इतनी पूड़ी जो है रेडी हो गई हैं। ऑयल को हमने यहाँ से पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था और हमने यहाँ पे जो है ऑयल में पूड़ी को डाल देना है। हमने यहाँ पे ध्यान रखना है, हमारा जो ऑयल है ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। ज़्यादा गर्म से जो है इसमें फटाफट से सुंदर सा कलर आ जाएगा पूड़ी में, लेकिन अच्छे से जो है पकेगी नहीं। और हमने यहाँ पे जो है मीडियम हॉट ऑयल में जो है पूड़ी को पका लेना है और एक सुंदर सा कलर आ जाने तक हम पूड़ी को जो है दोनों साइड से फ्राई कर लेंगे। हमारे यहाँ पे पूड़ी को जो है एक सुंदर सा कलर आ गया है। आप देख रहे हैं किस तरह से जो है हमारी पूड़ी जो है बहुत ही सुंदर कलर की और बहुत ही फुली फुली और बहुत ही खस्ता पूड़ी बनती है। और अगर आपने नहीं ट्राई की है ना तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। और इसी तरह से हम बाकी बची हुई जो पूड़ियाँ हैं रेडी कर लेंगे। हमारी यहाँ पे जो है आलू सूजी की पूड़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। है ना बनाने में बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी बनी है। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.